नमस्ते, कैसे हो आप? I hope आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा वीडियो लेकर आई हूँ। तो आज मैं इस बचे हुए कपड़े का रीयूज करने वाली हूँ, तो वीडियो पर बने रहें। और वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक बचा हुआ कपड़ा लिया है, गोल्डन कलर का, बहुत ही प्यारा कपड़ा है, रोज़ डिज़ाइन बनी हुई है। आपको शायद कैमरे में अच्छे से दिखाई नहीं दे रही होगी इसकी डिज़ाइन, क्योंकि ऊपर से एकदम लाइट पड़ रही है और ये भी थोड़ा सा चमकीला है, लाइट देता है, तो इसलिए इसकी थोड़ी डिज़ाइन अच्छे से नहीं दिख रही, बल्कि ये कपड़ा बहुत ही प्यारा है। तो देखिए ये कपड़ा मैंने लिया है और इसी के साइज़ की मैंने फोम शीट ली है और अस्तर के लिए भी मैंने गोल्डन कलर का कपड़ा लिया है। देखिए अब तीनों को ही मैंने क्विल्ट कर दिया है और अब मैं इसकी लंबाई चौड़ाई भी आपको बता देती हूँ। तो देखिए इसकी लंबाई आ रही है तेईस इंच, तो तेईस इंच इसकी लंबाई है और इसकी चौड़ाई है चौदह इंच। तो तेईस बाई चौदह इंच का ये हमारा एक पीस तैयार हो गया है। और अगर आपके पास फोम शीट नहीं हो तो आप यहाँ पर राइस बैग या फोम जो शॉपिंग बैग होता है उसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो देखिए इस पीस को इस प्रकार हम फोल्ड कर देंगे, डबल फोल्ड। तो देखिए यहाँ पर एकदम बराबर में हमें एकदम अच्छे से इसको डबल फोल्ड कर देना है, कहीं कम ज़्यादा नहीं रखना है। देखिए डबल फोल्ड मैंने कर दिया है। अब देखिए ऊपर से एक कोने की तरफ हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना होगा। तो देखिए एक कोने से हमें डेढ़ इंच पर निशान लगा देंगे। ये कपड़ा डबल फोल्ड है, ध्यान रखिए। और इसी प्रकार दूसरे कोने पर भी हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है। देखिए तो यहाँ पर भी मैं डेढ़ इंच पर निशान लगा दूंगी। और नीचे की ओर हमें दो बाय दो इंच का एक बॉक्स बनाना होगा चौकोर। देखिए यहाँ पर थोड़ा टेढ़ा चला गया है वीडियो। देखिए यहाँ पर दो बाय दो इंच का एक बॉक्स बना दिया है। ठीक उसी प्रकार दूसरे कोने पर भी हमें दो इंच दो बाय दो इंच का एक बॉक्स बना देना है। फिर देखिए ऊपर जो हमने डेढ़ इंच का निशान लगाया था वहाँ से हमें नीचे की ओर एक तिरछा निशान लगाना होगा। तो किस प्रकार निशान लगाना है आप वीडियो में देखिएगा। इस प्रकार देखिए नीचे से कोई एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लेना है, ऊपर से हमने डेढ़ इंच का निशान लगाया है वहाँ से इस प्रकार तिरछा निशान लगा देंगे और एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। देखिए अब सारे ही निशान हमारे लग गए हैं। अब इन्हीं निशानों के ऊपर हमें कपड़े की कटिंग करनी होगी। तो देखिए ये डबल कपड़ा है, दोनों ही कपड़ों की हमें कटिंग करनी होगी। तो देखिए एक साइड में हमने कटिंग कर दी है, इसी प्रकार दूसरी साइड में भी कटिंग कर देंगे। और नीचे हमें दो बाय दो इंच का जो बॉक्स बनाए हैं उसके ऊपर भी हमें इस प्रकार कटिंग करनी होगी। तो देखिए एक तरफ हमारी कटिंग हो गई है, ठीक उसी प्रकार दूसरे तरफ भी हमें कटिंग करनी होगी। देखिए तो देखिए यहाँ पर हमारे पूरे कपड़े की जो भी कटिंग करनी थी वो कटिंग हो गई है और इस प्रकार का हमारे पीस पास एक पीस रेडी हो गया है। और देखिए जिस टेबल पर मैं वीडियो बनाती हूँ वो भी गोल्डन कलर की है और ये कपड़ा भी गोल्डन कलर का है। शायद आपको वीडियो थोड़ा अच्छा नहीं दिख रहा होगा, पर मेरी पूरी कोशिश है आपको अच्छे से समझाने की, और कहीं पर भी समझ में नहीं आया हो तो मुझे कमेंट कर सकते हो आप। तो देखिए एक जिपर लेनी होगी इसी के बराबर और जिपर को दोनों तरफ अटैच कर देंगे। देखिए तो यहाँ पर जिपर मैंने अटैच कर दिया है, साथ में टॉप स्टिच भी लगा दी है। अब देखिए हमें इस पर एक लेस का यूज करूँगी, जो गोल्डन कलर की लेस है। मेरे पास थोड़ा सा टुकड़ा बचा हुआ था तो मैंने सोचा इसके ऊपर अच्छा लगेगा, तो यहाँ पर मैं एक लेस अटैच करूँगी। तो देखिए ये लेस मैंने यहाँ पर अटैच कर दी है और साथ में ही मैंने एक लटकन भी बनाई है, जो बचा हुआ कपड़े का पीस था और ये लेस का थोड़ा सा और टुकड़ा मेरे पास बचा हुआ था, तो मैंने ये लटकन बना दी है जो इस लेस के नीचे मैं इसको अटैच कर दूंगी। देखिए एकदम सेंटर पर इसको अटैच कर देंगे। तो देखिए ये लटकन और लेस हमारी लग गई है। इसके बाद में देखिए मैंने इक्कीस इंच लंबी और चार इंच चौड़ी दो कपड़े की पट्टी ली है, पाँच इंच चौड़ी। तो यहाँ पर देखिए एक फोम शीट भी लेंगे जो दो इंच चौड़ी और इक्कीस इंच लंबी है और इसको देखिए इस प्रकार डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। और देखिए नीचे से थोड़ा सा दो इंच इतना खुला छोड़कर इसको एक बार और फोल्ड करेंगे, जिसे देख दे देखिए एकदम गोल गोल राउंड जैसी एकदम रेडीमेड जैसी एक हमारी दो स्ट्रिप बनकर तैयार हो जाएगी। और अगर इस प्रकार की स्ट्रिप बनाना आपको सीखना हो तो मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपको एक बार अलग से बनाकर बताऊंगी। तो देखिए एक कोने से हमें फिर साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगाना होगा। ठीक उसी प्रकार दूसरे कोने से भी हमें साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगाएंगे और ऊपर से दो इंच नीचे की ओर। देखिए तो यहाँ पर मैंने निशान लगा दिया है, इसी निशान के ऊपर ये स्ट्रिप रखते हुए यहाँ पर इसको अटैच कर देंगे। ठीक उसी प्रकार दूसरी वाली स्ट्रिप दूसरी तरफ हमें अटैच करनी होगी। तो अभी मैं दोनों ही स्ट्रिप आपको अटैच करके दिखाती हूँ। तो देखिए इधर की साइड की और उधर की साइड की दोनों ही स्ट्रिप मैंने अटैच कर दी है। जो भी एक्स्ट्रा धागे वगैरह निकल रहे हैं तो उसको साथ में ही कट कर देंगे ताकि हमारे जो भी हम बना रहे हैं आइटम उसमें फिनिशिंग बनी रहे। तो देखिए यहाँ पर मैंने दोनों ही स्ट्रिप अटैच कर दी है। अब इस जिपर में हम रनर डाल देंगे और फिर देखिए इसको उल्टी साइड करते हुए इस प्रकार दोनों तरफ सिलाई लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पर दोनों तरफ मैंने सिलाई लगा दी है, साथ में एक कपड़े की पट्टी लेकर इसको फिनिश भी कर दिया है ताकि अंदर भी हमारी फिनिशिंग रहे और धागे वगैरह नहीं निकले। फिर इन कोनों को देखिए इस प्रकार मिलाते हुए यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो अभी मैं आपको सिलाई लगाकर बताती हूँ।
तो देखिए दोनों ही कोनों पर मैंने सिलाई लगा दी है। यहाँ पर भी मैंने एक कपड़े की पट्टी लेकर इसको फिनिश कर दिया है और अंदर से एकदम फिनिश हो गया है, एकदम सफाई से बना है। और ये बाहर से इसका लुक आ रहा है, देखिए बहुत ही प्यारा आ रहा है। इस टेबल पर थोड़ा सा अच्छा नहीं दिख रहा है, मैं बाहर ले जाकर आपको दिखाऊंगी कि किस प्रकार इसका अच्छे से कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही प्यारा लग रहा है ये। तो ये लटकन से और भी प्यारा लग रहा है, लेस से। तो ये हमारा एकदम शादी पार्टी वेयर पर्स बनकर तैयार हो गया है। देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है, गोल्डन कलर का रेडीमेड जैसा लग रहा है। और अभी मैं बाहर ले जाकर दिखाती हूँ। तो देखिए बाहर ले जाकर दिखाने में कुछ इस प्रकार जो सनलाइट है उसकी रोशनी में आपको ये दिख रहा है और यहाँ पर कोई लाइट वगैरह नहीं है। तो देखिए इस प्रकार अंदर से एकदम फिनिश है और इस प्रकार देखिए ये बनकर तैयार हुआ है। तो ये आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको थोड़ा भी पसंद आया हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि आप वीडियो देखते हो पर चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करते हो। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय।